This is 100 day challenge for 100 tricks and today is day number 50। तो यहाँ पे मैं कोई ट्रिक नहीं लेके आया हूँ, पर बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है आपके लिए। 6 most important chapters chemistry for NEET and JEE मैं बताने वाला हूँ। 4 ईयर ऑफ एक्सपीरियंस के बेसिस पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ एंड लास्ट 10 ईयर्स के मैंने पेपर्स एनालाइज किए हैं, उसके बेसिस पे चैप्टर्स मैंने डिसाइड किए हैं और यहाँ पे आपको बताने जा रहा हूँ। 10 डे का प्लान हमारा चल रहा है, ठीक है। आप 140 स्कोर करना चाहते हो अगर Chemistry में तो ये प्लान आप एनरोल कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी। ये 10 चैप्टर्स हम पढ़ने वाले हैं। 1.5 आवर मैं डेली देने वाला हूँ आपको online lectures. With that you will get tricks, more tricks जो अभी बाकी हैं इस चैनल पे वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। हैंड रिटन Notes मिलेंगे, टेस्ट पेपर्स मिलेंगे एंड डिस्कशन आप कभी भी कर सकते हो मेरे साथ, कोई भी डाउट रहता है तो। पर डे 50 रुपीज़ में ये एनरोल कर सकते हो आप। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके डायरेक्टली फॉर्म भर सकते हो और नहीं तो इस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
अगर हम लोग बात करते हैं inorganic chemistry की, तो उसमें से दो चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। The first one is chemical bonding, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि इसमें से एमओटी से आ, आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे, हाइब्रिडाइजेशन से क्वेश्चंस मिलते हैं और ज्योमेट्री से क्वेश्चंस मिलते हैं। ये तीन टॉपिक आपके कैसे भी करके अच्छे से होना चाहिए और ये चैप्टर डिटेल में आपको याद रहना चाहिए। नेक्स्ट जो बात है that is inorganic का पी ब्लॉक। अब पी ब्लॉक जो है वो दोनों में दिया गया है, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में भी है एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में भी दिया गया है आपको। इलेवेंथ में शायद आपको याद होगा शायद तो thirteenth group and fourteenth group का दिया गया है एंड फिफ्टीन से जो है फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन चारों ग्रुप किस में दिए गए हैं, ट्वेल्थ में। तो आपको कौन सा पढ़ना है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड वाला पढ़ना है, इलेवेंथ वाला नहीं पढ़ना है, ठीक है। ट्वेल्थ वाला आपको पढ़ना है और उसमें से भी ज़्यादा स्पेसिफिक से ब्लॉक्स पढ़ने हैं आपको। सिक्सटीन एंड एटीन ग्रुप के जो भी एलिमेंट्स हैं उन सबको आपको डिटेल में पढ़ना है। नेक्स्ट इज ऑर्गेनिक Chemistry. तो ऑर्गेनिक Chemistry में से दो चैप्टर्स जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। The first one is GOC, general organic chemistry, जिस पे मैं अभी वीडियोस बना ही रहा हूँ, इस पे ही हमारा प्लेलिस्ट चल रहा है, तो ट्राई कीजिएगा कि चैनल को फॉलो करते रहिए। इसमें से मेन इंपॉर्टेंट जो है वो है IUPAC naming, electronic effect and isomers. ये तीनों टॉपिक्स के क्वेश्चंस हर पेपर्स में आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट जो है चैप्टर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का topic aldehyde, ketone and carboxylic acid. ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ऑर्गेनिक Chemistry के पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि जैसे कि हमें पता है, स्टार्टिंग में मैं बता चुका हूँ, 22% जो है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से आता है ऑर्गेनिक Chemistry का पार्ट, और उसमें से ये बहुत ज़्यादा मार्क्स कवर करता है पूरे पेपर में। तो ट्राई कीजिएगा कि ये चैप्टर को आप छोड़िए मत, और उसमें से इम्पॉर्टेंट जो है वो नेमिंग रिएक्शन है। नेमिंग रिएक्शन इस चैप्टर के अंदर भर भर के दिए गए हैं, आपको नेमिंग रिएक्शंस कैसे भी करके याद रखना है। नेक्स्ट इज फिजिकल chemistry. अब जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि NEET वाले स्टूडेंट्स का प्रॉब्लम ये रहता है कि उनको फिजिकल Chemistry थोड़ा सा वीक लगता है और JEE वालों को फिजिकल Chemistry सही लगता है। पहले ही बोल देना चाहता हूँ, अगर आप NEET प्रिपरेशन कर रहे हो, बायो वाले स्टूडेंट हो, आप डरो मत, फिजिकल Chemistry अटेंड करो। बस चाहिए कि आपको प्रैक्टिस, जितना प्रैक्टिस कर सकते हो उतने प्रैक्टिस करो, क्योंकि क्वेश्चंस देख के आपको समझ में आएगा कि हाँ ये क्वेश्चंस मैंने किया है, इसके जैसा किया है, तो आप कर सकते हो। उसके लिए प्रैक्टिस करना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन सा है? इक्विलिब्रियम। अब इक्विलिब्रियम बहुत स्टूडेंट ये बोलते हैं कि इक्विलिब्रियम इंपॉर्टेंट है और साथ साथ में थर्मोडायनेमिक इंपॉर्टेंट है। मैं ये मानता हूँ क्योंकि मैंने एनालाइज किया है, इक्विलिब्रियम थर्मोडायनेमिक से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कैसे? क्योंकि इसमें दो पार्ट आता है, एक है केमिकल इक्विलिब्रियम और दूसरा है आयोनिक इक्विलिब्रियम। केमिकल इक्विलिब्रियम में से ली चैटेलियर प्रिंसिपल्स आपको पूछे जाते हैं एंड आयोनिक इक्विलिब्रियम में से आपको पीएच कैलकुलेशंस के सम्स मिलते हैं। तो आप ट्राई कीजिएगा कि ये टॉपिक कीजिए, इसके जितने भी क्वेश्चंस ले सकते हो, मॉक टेस्ट दे सकते हो, वो जितना सॉल्व करोगे उतना अच्छा है। नेक्स्ट इज इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। अब इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में से टॉपिक्स पूछे जाते हैं, एक है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, दूसरा है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल और तीसरा है कंडक्टेंस। ये तीन टॉपिक्स में से हर बार हर पेपर में आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो ये 10 साल का मेरा पेपर एनालिसिस था और मेरा 4 साल का एक्सपीरियंस।
तो मैं Telegram पे भी ज्वाइन कर सकते हो, daily questions, hand written notes और भी बहुत सारी कोई भी अपडेट होती है तो मैं वहाँ पे आपको बताता रहता हूँ। डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी, उस पर आप क्लिक करके जा।